नमस्कार दोस्तों, मैं नीति अंकुर चौधरी एक बार फिर आपका स्वागत स्वागत करती हूँ अपने चैनल पर RudraknowledgeHub। और मैं आज आपके लिए फिर एक नई वैकेंसी लेकर आई हूँ, ठीक है। आपके लिए बहुत खुशी की बात है, ठीक है। जो लोग जो लोग वहाँ से जहाँ की वैकेंसी लेकर आए वहाँ से बिलोंग करते हो तो वो उस फॉर्म को बस से फिल करें। KVS की वैकेंसी है, सारी डिटेल जाने कब इंटरव्यू है, कब ठीक है, और कितनी एज लिमिट है, सारी चीज़ें आपकी बस इंटरव्यू बेस्ड जॉब है, ठीक है। और आपको ना नो एग्ज़ाम है, नो फीसेस, ठीक है, सारी डिटेल पढ़ेंगे, कहीं जाइएगा नहीं, वीडियो को स्किप नहीं करना है, ठीक है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब सीधे मैं आ जाती हूँ अपनी वेबसाइट पर, ठीक है, जो कि वेबसाइट है आपकी केवी की वेबसाइट है, पीएम श्री करने पीएम पीएम श्री केंद्रीय विद्यालय, ये new cantt Allahabad Varanasi region, Varanasi region की वैकेंसी निकली है, ठीक है, इलाहाबाद की है, केवी की, ठीक है, कॉन्ट्रैक्चुअल वैकेंसी है, एक साल के लिए आपको रखा जाता है, ठीक है, इंटरव्यू बेस्ड आपकी जॉब होती है। अब सीधे चलती हूँ मैं एप्लीकेशन फॉर्म, आपको सीधे आना है अनाउंसमेंट पर, ठीक है। हम केवी के इस केवी के इस वाले होम पेज पर जाएंगे, ठीक है, और वेबसाइट पर जाएंगे और अनाउंसमेंट में जाकर ये जो फर्स्ट वाला है इस पर क्लिक करेंगे, डाउनलोड, ओके। यहाँ पर जाने के बाद आपको सारी डिटेल दे रखी है, केंद्रीय विद्यालय न्यू कैंट प्रयागराज प्रथम है द्वितीय पाली, ठीक है। और जो इंटरव्यू इंटरव्यू इन्फॉर्मेशन है सारी हम डिटेल में पढ़ते हैं। केंद्रीय विद्यालय न्यू कैंट प्रयागराज सत्र 2024-25 के लिए कॉन्ट्रैक्चुअल अस्थायी आधार पर शिक्षकों का पैनल बनाने हेतु दिनांक 6 फरवरी 2024 को कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर, ठीक है, टीजी TGT PGT, ठीक है, खेल योग, ये सारी चीज़ों के इन्होंने रखे हैं, ठीक है, TGT all subject, PGT all subject और कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर, ठीक है, और योगा टीचर, काउंसलर, नर्स, ठीक है, इन सब के लिए आपका इंटरव्यू होना है 6 फरवरी और 7 फरवरी को, ओके। बाद में दे, आगे देखते हैं, ठीक है। और ये आपका इंटरव्यू जो स्टार्ट होगा वो सुबह 11 बजे से स्टार्ट होगा और शाम का कोई टाइम नहीं है, जब तक बच्चे रहेंगे इंटरव्यू लिया जाएगा, ओके। इच्छुक आवेदक दिनांक 25 जनवरी 2024 तक आप अपना आवेदन इस वाली ईमेल, जो ईमेल दे रखी है इन्होंने, इस वाली ईमेल सॉरी इस वाली ईमेल पर आप अपना ऑनलाइन ये फॉर्म है, फॉर्म फिल करके इसको भेजोगे, K V S contractual at the rate Gmail dot com इस पर भेजोगे, ठीक है। केवल ईमेल द्वारा प्राप्त आवेदन ही विचार किया जाएगा। 25 जनवरी 2024 के बाद भेजे गए आवेदन स्वीकार नहीं किए जाएंगे। लास्ट डेट 25 जनवरी है, ठीक है। और आपकी एजुकेशनल, ठीक है, एजुकेशनल सारी एप्लीकेशन फॉर्म की जानकारी वेबसाइट पर दी गई है, ये जो वेबसाइट मैंने खोली है इस पर दी गई है, ठीक है। और फिर आपको एक काम और करना है, आवेदन ऑनलाइन माध्यम से वेबसाइट पर दिए गए गूगल फॉर्म से लिंक किया जाना है, ठीक है। ये आपका गूगल फॉर्म का इन्होंने लिंक दिया है, इस पर आपको क्लिक करके इस फॉर्म को भरना है, ठीक है। अभी बताती हूँ कैसे फिल करना है, ठीक है। पहले नीचे की डिटेल देख लेते हैं।
आपका जो इंटरव्यू होना है छः और सात फरवरी को होना है, ठीक है। अब देख लेते हैं छः फरवरी को कौन सा होना है। छः फरवरी को सिर्फ आपका होगा कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर का, ठीक है। कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर किसी भी का आपको, यानी कि किसी भी आपने मान्यता प्राप्त से आपने ग्रेजुएट ग्रेजुएशन में आपने B C A, P G D C A और B S C computer science से कर रखा हो तो आप इसमें एलिजिबल हो, ओके, ठीक है, तो आप इसमें डाल सकते हो। और छः फरवरी को ही आपका पीजीटी, पीजीटी कंप्यूटर का होना है, कंप्यूटर साइंस का हो रहा है। इन्होंने इसमें मांगा है B B tech computer science से कर रखा हो, आपने इंफॉर्मेशन IT से कर रखा हो, इलेक्ट्रॉनिक्स से कर रखा हो, ठीक है, कम्युनिकेशन से कर रखा हो, and IT and MSc mathematics, BSc computer science, BC equivalent होना चाहिए, ठीक है। पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री आपने चाहे मैथमेटिक्स से कर रखी हो, फिजिक्स से कर रखी हो, स्टैटिक्स से कर रखी हो, सारी चीज़ें इन्होंने मांगी, आप देख लेना, ठीक है, या फिर आपने डोएक का कर रखा हो। छः फरवरी को फिर आपका प्रशिक्षक खेल योग, ठीक है, ट्रेन खेल योग नृत्य शिल्पकला, ठीक है, आपने इन सब में डिग्री ले रखी हो तो आप अप्लाई कर सकते हो। छः फरवरी को आपका नर्स का ही होगा, आपने डिप्लोमा नर्स नर्सिंग का ले रखा हो। छः फरवरी को आपका काउंसलर काउंसलर का होगा, BA BSc psychology with certificate of diploma in counselling, ठीक है, ये आ, मैंने सारे डिटेल अपनी पहले वाली वीडियो में दे रखी है, वहाँ से देख लेना, ठीक है। और डिजायरेबल है, मतलब कंपलसरी नहीं है, डिजायरेबल है कि minimum of one year experience in providing career educational counselling to students at school. आपके पास एक साल का इसका काउंसलिंग वाला एक्सपीरियंस होना चाहिए, मतलब मैंडेटरी नहीं है, डिजायरेबल है, ठीक है। कर रखा हो तो भी ठीक, नहीं कर रखा हो तो भी ठीक, लेकिन फर्स्ट प्रायोरिटी उन्हें दी जाएगी जिन्होंने कर रखा है, ठीक है। नेक्स्ट सात फरवरी को आपके सात छः फरवरी सात फरवरी को प्राथमिक शिक्षक आपके पचास प्रतिशत प्रतिशत अंकों के साथ आपने अगर prt के लिए अगर आपने ट्वेल्थ कर रखी है, पचास प्रतिशत पचास परसेंट आपके मार्क्स है, फिफ्टी परसेंट, और आपने ctet प्राइमरी लेवल का कर रखा है तो आप इसके लिए एलिजिबल है। नोट दे रखा है इन्होंने छः फरवरी 2024 को ग्यारह एम से लिखित परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। लिखित परीक्षा के आधार पर ही चयनित अभ्यर्थियों का साक्षात्कार हेतु बुलाया जाएगा, यानी कि छः फरवरी को इन सबका इंटरव्यू है और छः फरवरी को ही आप लोगों का ये इसका ये अब की बार रिटन टेस्ट लेंगे, ओके, prt वालों को, ऊपर वालों का नहीं होगा, ओके। सात फरवरी को ही इन सब का, सात फरवरी को, ठीक है, टीजीटी का होगा। टीजीटी हिंदी, अंग्रेजी, गणित, जीव विज्ञान, संस्कृत, आपने किसी भी मान्यता प्राप्त स्कूल से ग्रेजुएशन कर रखा हो और आपने बीएड कर रखा हो साथ में, और बीएड के साथ आपने ctet पास कर रखा हो जूनियर लेवल का, ठीक है, तो ये आप इसमें एलिजिबल हो। सात फरवरी को ही आपका सामाजिक विज्ञान का होगा, ठीक है, टीजीटी टीजीटी सोशल साइंस, इसकी भी यही है, ठीक है, और देख लेना सात फरवरी, फरवरी को ही आपका पीजीटी का होगा, ऑल सब्जेक्ट का, ठीक है, और essential competence to teach through Hindi and English medium, desirable knowledge of computer application. इन्होंने ये कहा है कि आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में आपको पढ़ाना आना चाहिए, ठीक है, डिजायरेबल मांगा है इन्होंने कि आपको कंप्यूटर नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है।
और आपका जो अभ्यर्थी विद्यालय की वेबसाइट जो अभी हम आए थे पर दिए गए गूगल फॉर्म को आवेदन 25 तारीख 25 जनवरी 2024 की रात ग्यारह बारह बजे तक आप इसको भर सकते हो। सीधे इस पर क्लिक करोगे, ठीक है। यहाँ से देखो, अब मैं फॉर्म भरना बता देती हूँ आपको। यहाँ पर इसको क्लिक करेंगे, control C, sorry just a minute, ये मैं इसको कॉपी कर लेती हूँ यहाँ से, कंट्रोल सी, और सीधे हम जाएंगे फिर से अपने गूगल क्रोम पर, वहाँ पे जाके पेस्ट कर देंगे और यहाँ पे हमने एंटर मार दिया। ओके, एंटर कर दिया। ये कौन सी ये इसकी वेबसाइट खुल गई भाई। अनाउंसमेंट में जाएंगे, आ, सीधे हम जाएंगे सबसे ऊपर, यहाँ ये वाली वेबसाइट पर जाएंगे जो उन्होंने गूगल फॉर्म दे रखा है, और इस पर हम यहाँ से कॉपी कर लेंगे, कंट्रोल सी, और यहाँ से कॉपी किया और इसको हटाओ और यहाँ पे हम इसको पेस्ट कर दे रहे हैं और एंटर करेंगे तो आपके सामने गूगल फॉर्म खुल के आ जाएगा। ये देखो, application form for contractual appointment 2024, ठीक है। और जो भी जहाँ भी स्टार लगा है वो मैंडेटरी है। यहाँ पे आपको अपनी एक्टिव ईमेल देनी है। यहाँ पे आप चूज कौन सी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करोगे, तो आप यहाँ पे जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करोगे तो आप वो चूज करोगे, ठीक है। और जैसे फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे कंप्यूटर साइंस के लिए कर दी, कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर के लिए कर दी मैंने, ठीक है। और उसके बाद आप अपना नाम जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स के अकॉर्डिंग और टेंथ मार्कशीट के अकॉर्डिंग यहाँ पे आप अपना नाम दोगे, ठीक है। और नीचे आप अपना मदर नेम कैपिटल लेटर्स में फिल करने हैं। यहाँ पे अपना फादर्स और husband name, date of birth अपने टेंथ के मार्कशीट के अकॉर्डिंग, नेक्स्ट आपका रेजिडेंशियल एड्रेस, नेक्स्ट आपका एक्टिव मोबाइल नंबर, ठीक है, नेक्स्ट आपकी एक्टिव ईमेल आईडी, और फिर नेक्स्ट करेंगे, ठीक है। जो भी होगा वो आप देख लेना क्योंकि मैंने फिल नहीं किया। ओके, आ, ये चीज़ें हो गई। अब सीधा हम इस पे आते हैं और जो इसका फॉर्म होगा ये नीचे आपको जाएंगे तो आपको फॉर्म भी मिल जाएगा, ठीक है। इसका फॉर्म है, किसी भी निकट के साइबर कैफे पर जाकर आपको इस फॉर्म को भी प्रिंट कराना है, आपको ईमेल भी करना है इस फॉर्म को, और आपको गूगल फॉर्म भी सबमिट करना है। इस फॉर्म को ही आप ईमेल करोगे। ओके, स्कैन करके यहाँ पे आपका फ़ोटो, और जो फ़ोटो है आपका सेल्फ अटेस्टेड होना चाहिए। पदनाम, आप किस पोस्ट के लिए, किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो, यहाँ पे वो पदनाम, ठीक है। प्रार्थी का नाम, पिता पति का नाम, माता का नाम, जन्म तिथि, पूरा आपका एड्रेस, टेलीफोन नंबर और आपकी एजुकेशनल, ठीक है, क्वालिफिकेशन क्या है, ठीक है, ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे दे दोगे। टेंथ, टेंथ स्टार्ट करें, tenth, twelfth, TGT, PGT, BEd, ctet, ये सारी चीज़ें आपको देनी है। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ से यहाँ पे एक्सपीरियंस, एक्सपीरियंस अपना फिल करोगे और लास्ट में आप अपने हस्ताक्षर, सिग्नेचर, यहाँ पे आप अपना नाम, ठीक है, और please bring this duly filled form along with the required documents on the interview date. जिस दिन आपका इंटरव्यू होगा उस दिन आप ये, ये फॉर्म, अपना रिज्यूमे और साथ में आपको रिज्यूमे भी लेकर जाना है और दो तीन फ़ोटो लेकर जाने हैं अपने, ओके, ठीक है, और सभी अपने डॉक्यूमेंट्स की फ़ोटो कॉपी, ओरिजिनल, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स और सभी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स की फ़ोटो कॉपी सब सेल्फ अटेस्टेड होनी चाहिए, ठीक है। ये सब आपको लेकर जाने हैं। और बाकी अगर कोई क्वेरी हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और या ये वेबसाइट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी और मेरी टेलीग्राम चैनल का लिंक भी आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा और वहाँ जाके आप मुझे टेलीग्राम पर फॉलो करें। और थैंक यू सो मच।